दोस्तों, लोग जब आपसे ऑनेस्ट नहीं होते ना, झूठ बोल रहे होते हैं, गलत बात कह रहे होते हैं, आपको धोखे में रख रहे होते हैं, उनकी BYDLANGUAGE थोड़ी सी बदल जाती है। बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो बिल्कुल प्रोफेशनल होते हैं। तो हम बहुत कम लोगों की बात नहीं करते, मैक्सिमम लोगों की बात करते हैं। कुछ ऐसी बातें बताऊंगा जब आपको किसी पर शक होना ऑब्जर्व करना, बहुत कुछ समझ में आएगा। दोस्तों देखना, कोई इंसान आपको धोखा देना चाह रहा है ना, डिसऑनेस्ट है, वो अपनी बातों को रिपीट करेगा, वर्ड्स को रिपीट करेगा अननेसेसरीली। एक बात बोल दी फिर दोबारा बोल रहा है, शब्दों को रिपीट करे जा रहा है। ऐसा लगेगा कि वो एक रटी रटाई स्पीच आपके सामने कह रहा है। आप आसानी से डिफ्रेंशिएट कर लोगे कि मन से निकली बात को और एक रटी रटाई स्पीच को, जहां वो रेपिटेटिव भी है, कुछ शब्दों को बार-बार भी कह रहा है, कुछ भूल भी रहा है। दोस्तों, जिन लोगों का कैरेक्टर खुद वीक होता है, खराब होता है, वो दूसरों को भी वैसे ही समझते हैं, दूसरों पर भी शक करते हैं। हम दूसरों को अपने नजरिए से ही देखते हैं, अपनी कॉन्शियसनेस से देखते हैं। तो जैसी हमारी सोच है, हम सोचेंगे दूसरे की भी सोच वैसी ही है। तो कोई इंसान बार-बार सब पे शक कर रहा है तो मतलब उसका खुद का नेचर खराब है, खुद की सोच खराब हो सकती है। वो हो सकता है खुद वही काम कर रहा हो। जैसे कोई इंसान किसी को चीट कर रहा है, अपने हस्बैंड या वाइफ को चीट कर रहा है, तो उसको लगेगा कि ज्यादातर लोग चीट करते हैं क्योंकि मैं कर रहा हूं, मेरे अंदर कैरेक्टर नहीं है, तो मेरे पति या पत्नी में भी कैरेक्टर नहीं होगा, वो बार बार शक करेगा। तो कोई आप पे ज्यादा शक कर रहा है ना, तो आप भी उस पर शक कर सकते हो। अच्छा, इसमें एक और चीज है, कई cheater जो होते हैं ना, वो अपने ऊपर से स्पॉटलाइट हटाने के लिए दूसरे को ब्लेम करने लगते हैं कि दूसरे को गिल्टी बना दो, दूसरे को डरा दो, वो मुझ पे तो शक करेगा ही नहीं कि ये मुझ पे शक कर रहा है तो मैं इस पे क्या शक करूं। इस बात का भी ध्यान रखना। दोस्तों, लोगों की आंखें पढ़ा करो, देखा करो। कभी भी कोई इंसान आपसे झूठ बोलेगा ना, गलत बात के लिए कन्विंस करेगा, धोखा दे रहा होगा, उसकी आंखों में वो खुशहाली नहीं होगी, उसकी आंखें कॉन्फिडेंस से बड़ी होकर आपसे बात नहीं करेंगी, वो आपकी आंखों को नहीं देखेंगी, वो थोड़ी सी गिल्ट में दिखेंगी, हल्की झुकी झुकी, आपको देख नहीं पा रहा, नजरें चुरा रहा है। आंखों को पढ़ना बहुत मुश्किल नहीं है, बशर्ते कि आप आंखों पर ध्यान दो। दोस्तों, जब लोग आपको बार-बार कन्विंस करें, बहुत ज्यादा कन्विंस करें कि ये चीज सही ही सही है, ये बार-बार कस्में खा रहे हैं, नहीं नहीं मैं तो हमेशा तुम्हारे साथ खड़ा हूं, नहीं नहीं यही होगा, तुम ये कर लो, तो ज्यादा कन्विंस करना, ज्यादा कस्में खाना, ज्यादा पुश करना दूसरे इंसान की उस एक्टिविटी को लेके इनसिक्योरिटी को दर्शाता है कि वो कोई गलत काम करने को आपको मजबूर कर रहे हैं, इसलिए प्रेशराइज कर रहे हैं, इसलिए फोर्स कर रहे हैं। उनका कोई हिडन बेनिफिट छुपा हुआ है और आपका कोई हिडन लॉस छुपा हुआ है। जो इंसान जेन्युइन होता है, अपनी बात कहता है, समझाता है, फिर पीछे हट जाता है, दूसरे इंसान को समझने का, सोचने का मौका देता है।
दोस्तों, एक होता है बात करने का तरीका। इंसान स्टेप बाय स्टेप चलता है, दूसरे को कन्विंस करता है, तथ्य देता है, समझने का मौका देता है, उनके क्वेश्चंस का आंसर करता है। जो लोग डिसऑनेस्ट होंगे ना, धोखा देने की कोशिश कर रहे होंगे, उनकी बातों में कोई सीक्वेंस नहीं होगा, कभी भी कुछ भी बोल देंगे। तथ्य देने से पहले कन्विंस कर देंगे, नहीं नहीं बिल्कुल सही है, तथ्य देंगे ही नहीं, आपके सवालों को टाल देंगे, अरे नहीं नहीं सुनो तो सही। इस तरीके से वो जो एक सेट स्ट्रक्चर है, सही स्ट्रक्चर है बातचीत करने का, उसको फॉलो नहीं करेंगे। खासकर जब आपके सवाल होते हैं ना, आपके सवालों को उठने नहीं देंगे, अपनी बात कहते रहेंगे। बस उस एक चीज पर उनका ध्यान अटका रहेगा, उनकी बातें अटकी रहेंगी, वो आपको कन्विंस करते रहेंगे। अगर आप थोड़े मजबूत हो, समझदार हो, चाहे कोई भी आपके सामने खड़ा हो, कितना ही वैल्यूएबल हो, इंपॉर्टेंट हो, अगर आप उससे क्वेश्चन पूछोगे, इंटेरोगेशन करोगे, ज़रूरी सवाल करोगे, वो कंफ्यूज हो गए होगा, चुप हो गए होगा। कुछ ऐसे सवाल होंगे जिनका जवाब उसके पास नहीं होगा, बशर्ते कि आप उसकी बात को समझ के वो सवाल पूछने की हिम्मत रखो। इतना इमोशनली वीक ना बनो, उसके इतना प्रभाव में मत आओ कि सवाल ही ना पूछ पाओ। सवाल पूछना बहुत ज़रूरी है, इसमें कोई शर्म नहीं है। आपकी लाइफ है, आपका फैसला है, चाहे आपके माँ बाप हो, पति पत्नी हो, कोई भी हो या बच्चे हो, सवाल तो पूछने ही है। दोस्तों, धोखेबाज लोग ना बहुत जल्दी करते हैं, वो बहुत जल्दी में होते हैं। अरे कर लेना, मेरे पास टाइम नहीं है, अरे कर ले फिर समय निकल जाएगा, ऑफर हाथ से निकल जाएगा। ऐड आते हैं ना, आज कर लो कल ऑफर हाथ से निकल जाएगा। सालों से वही ऐड दे रहा है, रोज वही ऐड दे रहा है, आज कर लो ऑफर कल तक है, और वो कल कभी आया ही नहीं। देखते होगे ना आप, कोई भी cheater होगा वो जल्दी बहुत करेगा, उसके मन में डर होगा कि इंसान समझ ना जाए, मुझे परख ना ले, एक्सपोज ना हो जाऊँ। तो जितनी ज्यादा जल्दी जो इंसान कर रहा है उतना ही ज्यादा शक उस पर आप कर सकते हो। और वो कोई इमरजेंसी बता रहा है तो उसे बोलो मैं तेरे साथ चलने को तैयार हूँ, मैं तेरे साथ चलता हूँ, वहाँ जाके हेल्प कराऊँगा। दोस्तों, धोखेबाज लोगों की, डिसऑनेस्ट लोगों की, या जो गलत बात के लिए आपको कन्विंस कर रहा है, BODYLANGUAGE बहुत कुछ बता देगी। टू मच परफेक्शन, बिल्कुल परफेक्ट इंसान है, बिल्कुल स्टिफ खड़ा है, परफेक्ट कपड़े, परफेक्ट पोस्चर, परफेक्ट बाल, परफेक्ट बातें, तो मतलब वो एक प्रोफेशनल है लोगों को बेवकूफ बनाने का, एबनॉर्मल है। और कोई इंसान बहुत ज़्यादा हिल रहा है, बहुत ज़्यादा कांप रहा है, हाथ कांप रहे हैं, इधर उधर देख रहा है, पैर हिल रहे हैं, तो भी आप थोड़ा सा डाउट कर सकते हो।
तो या तो वो बंदा बिल्कुल एक्सपर्ट है, कॉन मैन है, या वो बंदा घबरा रहा है। दोनों चीज़ें आपको समझ में आ सकती हैं, बशर्ते कि आप ध्यान दो। तो ऐसा नहीं है कि ये पॉइंट सब पे लागू होते हैं, हर इंसान को शक की नज़र से देखो। आपको किसी पर शक है तो इन सारे पॉइंट्स को आप समझ ही गए हो, मिला जुला के आपका यकीन बढ़ जाएगा, आपकी सोच को एक डायरेक्शन मिल जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि आपके साथ कहीं कुछ गलत तो नहीं हो रहा, या एटलीस्ट आप उससे सवाल पूछ पाओगे, अंधे होके फैसला नहीं लोगे। इस वीडियो बनाने का सिर्फ इतना ही मकसद है, क्योंकि ज़्यादातर लोग भोले भाले होते हैं और आजकल लोगों ने धंधा बना लिया उनको बेवकूफ़ बनाने का। Thank you दोस्तों।